हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ कोकोनट कुकीज़ शेयर कर रही हूँ, जो बनाने में जितनी इजी हैं उतनी ही खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक बोल में मैं चार से पाँच चम्मच देसी घी ले रही हूँ। ये गाय का घी है मेरे पास। ये देखिए, मैं अच्छे से भर भर के मैंने चार से पाँच चम्मच घी ले लिया है। इसके लिए आप थोड़ा सॉलिड जमा हुआ घी ही लें, मेल्टेड फॉर्म में घी ना लें और ना ही आप इसके लिए रिफाइंड ऑयल यूज़ करें, क्योंकि उससे इसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इससे आपके जो है खस्ता नहीं बनेंगे। ये देखिए, ये मैंने आधा कटोरी इसमें जो घर में चीनी होती है उसको मिक्सी में पीस दिया और आधा कटोरी मैंने इसमें डाल लिया और मैं इसे मिक्स करूँगी। अगर आप मेज़रिंग कप से पूछेंगे तो ये आधा कप मैंने लिया है। मेरी जो कटोरी का साइज़ है वो बिल्कुल एक कप जो मेज़रिंग कप आते हैं उसके जितना है, तो इसीलिए मैंने आप इसमें ए आधा कटोरी पिसी हुई चीनी ले ली है और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। ये देखिए, ये मिक्स हो रहा है धीरे धीरे करके। आप इसको इसी तरह चलाते रहिए, चलाते रहिए। ये देखिए, अभी मुझे इसको फेंटते हुए कम से कम चार से पाँच मिनट हो गए हैं और ये काफ़ी फिट चुका है, काफ़ी फ्लफ़ी हो गया। इसको हमें एक फ्लफ़ी एक जो फेस क्रीम होती है ना, क्रीम से टेक्सचर में लाना है और उस टेक्सचर टेक्सचर में के लिए आपको बस इसको चलाते रहना और कुछ नहीं करना। बड़े आराम से ये आठ से दस मिनट में आपके इस टेक्सचर में आ जाएगा। ये देखिए, काफ़ी हद तक मेरा फ्लफ़ी हो चुका है। ये इस कंडीशन में आ चुका है कि अब अगर मैं इसको पलटूँ तो ये गिरेगा नहीं। ये देखिए, ये एकदम से जैसे क्रीम होती है ना, अगर कहीं पर लग जाए तो गिरती नहीं है। ये देखिए, अगर मैं इसको अभी पलटती हूँ अपने बर्तन को तो ये बिल्कुल नहीं गिर रहा है। ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से पलटा लेकिन ये नहीं गिर रहा है। बस मुझे यही कंसिस्टेंसी चाहिए थी। और अब आती है ड्राई इंग्रेडिएंट्स की बारी। ये मैंने एक कटोरी, अगर एक कप अगर आप मेजरिंग कप से लेते हैं तो एक कप आपको आ, मैदा लेना है। ये मैंने हाफ टीस्पून इसमें बेकिंग सोडा लिया है और क्वार्टर टीस्पून बेकिंग पाउडर मैंने इसमें ले लिया है, एक चौथाई चम्मच। और एक चौथाई चम्मच ही मैं इसमें नमक डालूँगी। नमक डालने से थोड़ा इसका टेस्ट और निखर के आता है। और अब मैं इसको इस तरह से छलनी से छान लूँगी। छलनी से छानने से बस ये फ़ायदा होता है, इसमें गांठें नहीं रहती हैं, कुछ कूड़ा वगैरह होता है अगर मैदे वगैरह में तो वो आराम से छन जाता है, हमारे बिस्किट में ऐसा कुछ नहीं जाता है। और अब मैं इसमें एक कटोरी भर के, क्योंकि एक कटोरी मैंने मैदा लिया था तो एक कटोरी ही भर के मैं इसमें नारियल का बूरा लूँगी, क्योंकि ये कोकोनट कुकीज़ हैं तो इसमें कोकोनट पाउडर आपको अच्छे से लेना है। ये मैंने एक छोटी चम्मच इसमें जो हरी इलायची होती है वो मैंने उसको कूट के पीस के वो इसमें मिक्स कर दी और अब मैं इसको हल्के हाथों से आराम से इसको मिक्स करूँगी। देखिए इसको जो रोटी वाला आटा होता है उसकी तरह तेज़ हाथों से नहीं मिक्स करना है, आपको आराम से इसे मिक्स करना है। अगर आपको लगे कि आपका ये बहुत सूखा हो रहा है तो आप इसमें दो चम्मच दूध डाल सकते हैं। दो से चार चम्मच आप दूध डाल सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं। ये देखिए मैंने दो चम्मच डाला है अभी और अब मैं इसको मिक्स करने की आ, मिक्स कर रही हूँ। अगर हम इसमें ज़्यादा दूध डालते हैं तो ये ज़्यादा खस्ता नहीं बनेगा, तो इसीलिए आप दो से चार चम्मच तो डाल सकते हैं। ये देखिए मेरा तीसरा चम्मच दूध है और ये चौथा चम्मच दूध है, ये मैंने मिक्स कर दिया है और अब मैं इसको अच्छे से इसमें मिक्स करूँगी। अभी भी मुझे ये पाउडर, ये अपना मिक्सचर थोड़ा ड्राई लग रहा है तो मैंने एक चम्मच घी और ले लिया है। अगर आपको लगे तो आप घी ले सकते हैं, क्योंकि घी ऐड करने से वो और खस्ता होंगे, लेकिन अगर मिल्क ज़्यादा आप ऐड करेंगे तो वो खस्ता नहीं होंगे। ये देखिए मेरा डो जो है अब अच्छे से मिक्स होने लगा है। हल्के हाथों से आप इसे इस तरह मिक्स कीजिए और ये देखिए मेरा बिल्कुल बढ़िया से डो मुझे इसी कंसिस्टेंसी में चाहिए था। ये देखिए बस ये रेडी है। अब इसको थोड़ी देर के लिए मैं फ्रिज में सेट होने के लिए रख दूँगी और आप भी इसी तरह थोड़ी देर के लिए फ्रिज में सेट रहने दीजिए। उतनी देर में मैं एक प्लेट को <clears throat> क्योंकि आज हम कढ़ाई में भी और अवन में भी बना रहे हैं तो कढ़ाई के लिए एक प्लेट रेडी करेंगे। सबसे पहले मैंने इसमें रिफाइंड ऑयल ऑयल डाल दिया। आप इसमें सरसों का तेल ना डालें, ऐसा तेल डालें जिसमें अपना कोई टेस्ट और कोई स्मेल नहीं होती है। और अब मैं घर पे ही बटर पेपर बनाकर इसे यूज़ करूँगी। ये नॉर्मल कॉपी का पेपर है। ये देखिए मैंने ये इस तरह से एक गोल शेप में इसको ऐसे कट करके और इसके ऊपर रख के और इसमें भी मैं अच्छे से रिफाइंड ऑयल लगा लूँगी। इसमें अच्छे से रिफाइंड ऑयल ज़रूर लगाना है, नहीं तो बिस्किट आपके इसमें चिपक जाएँगे। देखिए मैं इसको इसमें लगा के अब अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी इसे <clears throat> तो ये मेरे इससे बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं। अगर आपके पास बटर पेपर घर पे है तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास मैं जनरली यही यूज़ करती हूँ। हाँ, आप इस न्यूज़पेपर का यूज़ ना करें, इस तरह कॉपी का ही यूज़ करें। न्यूज़पेपर का जो प्रिंट होता है वो आ जाता है नहीं तो बिस्किट्स पे। आप देखिए ये जो मेरी अवन, क्योंकि अवन में भी बनाने हैं तो अवन के लिए भी जो ट्रे है तो उसमें भी आप थोड़ा सा ऑयल लगा दें और उसे अच्छे से स्प्रेड करके उसमें थोड़ा सा आटा लेके, जो नॉर्मल घर में हम आटा यूज़ करते हैं उसको आप उसमें छिड़क दीजिए। ये देखिए ये मैंने इस तरह से इसमें छिड़क दिया है। तो दोनों ही चीज़ों के लिए मेरी ट्रे अवन के लिए और कढ़ाई के लिए, दोनों के लिए ये मेरी ट्रे जो है बेकिंग के लिए रेडी हो गई है। आप भी इसी तरह कर सकते हैं। और फ्रेंड्स एक चीज़ और, इसके लिए कुकीज़ बनाने के लिए माइक्रोवेव में ये नहीं बनेंगी। इसके लिए अगर आपके पास कन्वेक्शन टाइप अवन है तो उसमें ये बन जाएगा। उसमें आप इसको अवन को प्री हीट कीजिए 10 मिनट 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे, और फिर आपको पहले प्री हीट करना है। और कढ़ाई में अगर आपको बनाना है तो कढ़ाई आप 10 मिनट से 10 मिनट के लिए अच्छे से तेज़ आंच पे पहले गर्म कर लीजिए। अब ये देखिए मैंने डो निकाल लिया है और इसको मैं ये एक जो प्लास्टिक के स्पून आते हैं, जो प्लास्टिक के कंटेनर में आते हैं, उससे इस तरह से निकाल के उसमें एक साइज़ के, एक्चुअली इस प्लास्टिक के स्पून में इस तरह से करने से ये एक साइज़ के बन जाते हैं। ये इस तरह से निकाल लिया और अब इसको निकाल के और इस तरह से इसको एक गोल शेप दे के, ये देखिए कितनी अच्छी शेप आ रही है इसको दे के, और नारियल के बुरादे में इसको एक साइड से ऐसे डिप करके और बस इसको मैं अब प्लेट में रख दूँगी। बस आपको भी इसी तरह से करना है। और ये देखिए मेरी सारी जो कुकीज़ हैं ये मैंने रेडी कर ली हैं। इसे ये एक साइज़ में बन जाती हैं। एक साइज़ की बनने से ये फ़ायदा होता है कि ये एक ही टाइम पे बेक हो जाएंगी, कोई मतलब मोटी पतली रहेंगी तो जल्दी जल जाएंगी या कच्ची रह जाएंगी, इस तरह से कुछ नहीं रहता। ये देखिए कढ़ाई में मैंने ये नीचे एक इसमें गैस का जो स्टैंड रख दिया है और उसमें अपनी प्लेट रख दी है और अब मैंने गैस को सिम कर दिया है। पहले मैंने 10 मिनट के लिए तेज़ आंच पे कढ़ाई गर्म की थी और अब गैस को सिम करके उसके ऊपर एक लिड रख दूँगी। मेरा लिड थोड़ा छोटा है, आपके पास अगर पूरा जो कढ़ाई को कवर करे ऐसा लिड लीजिए आप। और ये देखिए अब मैंने ये अवन में भी रख दिया है। अब अवन को मैंने 180 डिग्री पे प्री हीट किया था पहले 10 मिनट के लिए और अब मैं 15 मिनट के लिए अवन में इसे पक रखने करने के लिए 180 डिग्री पे ही रख दिया है। और अब ये देखिए मैंने 15 मिनट के 20 मिनट के बाद, सॉरी कढ़ाई में आपको 20 से 25 मिनट लगेंगे। 20 मिनट के बाद मैंने अपने कढ़ाई का लिड खोला है और ये देखिए मेरी कुकीज़ परफेक्टली एकदम बढ़िया से बेक हो चुकी हैं, ऊपर से भी और लग रहा है नीचे से भी। तो अगर आपको थोड़ा लगे कच्ची हैं तो थोड़ी देर के लिए आप इसको ढक्कन को फिर से रख दीजिए। और ये मेरी अवन की है, देखिए अवन को मैंने पंद्रह मिनट में पंद्रह मिनट के लिए सेट किया था और एकदम से बढ़िया से कुकीज़ जो हैं एकदम से बढ़िया बेक हो चुकी हैं। और अब मैं इनको ये देखिए ये मेरी दोनों कढ़ाई की भी और अवन की भी कुकीज़ एकदम से बढ़िया बेक हो चुकी हैं। एक चीज़ और फ्रेंड्स आपके साथ शेयर करनी थी, कभी भी आप स्टील के बर्तनों को अवन में ना रखें। जो अवन फ्रेंडली बर्तन आते हैं उनके साथ आप उनको ही अवन में रखें, क्योंकि अगर आप स्टील के बर्तनों को अवन में रखेंगे तो कुछ ब्लास्ट व्लास्ट होने के चांसेस, स्पार्किंग होने के चांसेस रहते हैं और ये बहुत डेंजर हो सकता है आपके लिए। तो अवन फ्रेंडली जो भी बर्तन हो आप उनको ही अवन के साथ यूज़ करें। स्टील के घर के जो हमारी प्लेट्स थाली होती है इनको यूज़ ना करें। मैंने स्टील की प्लेट सिर्फ कढ़ाई के लिए यूज़ की थी और दूसरा जो मैंने अवन में डाली थी प्लेट, वो देखिए मेरी अवन के साथ ही आई हुई प्लेट है। अवन फ्रेंडली जो बर्तन होते हैं वही मैंने यूज़ किए हैं। ये देखिए मैंने एक अलग से प्लेट पे निकाल रही हूँ, क्योंकि अगर मैं उन्हीं प्लेट पे छोड़ूंगी तो ये अभी प्लेट भी गर्म है और ये अपनी ही हीट में थोड़ी देर तक पकते रहते हैं, तो ये कहीं जल ना जाए और ज़्यादा, तो इसीलिए मैंने ये एक प्लेट में निकाल लिए हैं। और ये देखिए मेरे ये जो बिस्किट्स हैं बहुत खस्ता बने हैं फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी है, मैंने टेस्ट किए हैं। अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आए तो please subscribe my channel and like my video. Thank you friends, thank you so much.